गाइस कैसे हैं आप? तो आज बनाएँगे बहुत ही यम्मी टेस्टी गाइस, बड़ों के फेवरेट भी बनाएँगे, आज की जनरेशन के फेवरेट भी बनाएँगे, और जो हमारे जो टाइम की जनरेशन है 20 से 25 साल पुरानी वाली, जो उनका उस टाइम पे फेवरेट था वो भी बनाएँगे। तो कैसे बनाएँगे बने रहिएगा, बहुत ही यम्मी टेस्टी से हेल्दी सी रेसिपी बताऊँगी। दो से तीन तरीके बताऊँगी, जौन सा तरीका आपको गाइस ज़्यादा पसंद आएगा ना उसी तरीके से आप इसको बनाइएगा और खाइएगा, और पसंद भी ज़रूर कीजिए। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो गाइस जहाँ मैंने ले लिया है वाइट वाली ब्रेड, आप वाइट की जगह ब्राउन भी जहाँ पे ले सकते हैं। देखिए गाइस, तो जहाँ हमने क्या किया, मैंने आठ से दस पीस बनाऊंगी बाउल के, तो दो से तीन तरीके से बताऊंगी, तो बने रहिएगा मेरे साथ। तो देखिए गाइस, मैं एकदम पतली पतली सारी इस ब्रेड में वीडियो लंबी ना हो जाए तो मैं सारी ब्रेड को पहले कटिंग करके रख लिया था। देखिए जितने भी पीसेस आपने बनाने हैं घर में, तो गाइस जहाँ मैंने आठ से दस पीस लिए हैं, और जो साइडें थी ना इसको हम मिक्सी ग्राइंडर में जग में बड़े वाले में जो बीच वाला जग होता है ना उसमें डाल करके इसका ब्रेड क्रम्स तैयार कर लेंगे। देखिए कुछ भी वेस्ट नहीं करेंगे गाइस, जब भी आप मेरी वीडियो देखेंगे वॉच करेंगे ना, सारा आप इसको लिफाफे में डाल करके, अभी तो हम इसको साथ साथ यूज़ कर लेंगे, नहीं तो आप कभी ब्रेड क्रम्स साथ साथ बना के रख लीजिए फ्रिज में स्टोर करके। तो गाइस जहाँ मैंने ले लिया प्याज, यानी एक प्याज ले लेंगे। यानी अक्सर मेरे पास बच्चे बताते थे कि मैम आप सीधी वीडियो में जो भी दिखाते हैं कटिंग तो कर भी करते दिखाते नहीं हो, तो मैंने कहा आज चलो बच्चों को मैं कटिंग करके भी दिखा देती हूँ। ब्रिक ब्रिक जैसे चॉप करते हैं ना उसी तरीके से नॉर्मली होता है, लेकिन नई जनरेशन नई पीढ़ी है, बच्चों को कई बार नहीं पता चलता। तो कहीं देखिए आप स्लैब पे नीचे रख के भी आराम से कटिंग कर सकते हैं, फटाफट हमारा चॉप हो जाता है। इसी तरीके से मैंने हरे धनिया को बहुत ही अच्छी तरह से धो लिया था, वॉश कर लिया था, और छोटा छोटे कटिंग पत्तियाँ कर लेंगे। और इसी के साथ में हरी मिर्ची है, इसको भी अगर आप छोटे बच्चे खा रहे हैं तो आप स्किप कर दीजिएगा, नहीं तो चटपटी करारी सी अच्छी लगती है हरी मिर्ची का फ्लेवर, तो आप ज़रूर डालिए एक से दो दो हरी मिर्ची को बारीक बारीक कटिंग कर लिया। और जहाँ ले लिया हमने अदरक, अच्छा सा हेल्दी सा नाश्ता बनाएंगे गए। तो देखिए अदरक को हम छीलेंगे नहीं, सिर्फ हम इसको जैसे रगड़ते हैं ना कद्दूकस ना करके, देखिए हल्का सा रगड़ेंगे। और जो जी इसका वेस्टेज है ना इसको भी धो करके आप चाय के अंदर यूज़ कर सकते हैं। और देखिए हल्का सा ही हम छीलेंगे। और अब मैं इसको कद्दूकस कर लूँगी, जिससे आजकल जो बाल आते हैं गाइस, आजकल जो अदरक आ रहा है ना वो गठ वाला होता है, कच्चा अदरक तो आ नहीं रहा, तो इसलिए कद्दूकस करेंगे तो जो बाल बाल अंदर से होते हैं ना वो अलग हो जाएंगे। तो गाइस जहाँ मैंने ले लिया गार्लिक, कईयों का बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है ये गार्लिक, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप कर दीजिएगा, मत डालिएगा। और जहाँ भी एक टिप देती हूँ गाइस, जब भी हम हमदस्ते में कूटते हैं ना तो उससे सामान बाहर निकल जाता है। जब आप हाथ रख के ऊपर से हल्का सा रखेंगे ना, अब कूटेंगे तो आपका बढ़िया सा कुट जाता है, सामान बाहर नहीं निकलेगा, उड़ उड़ के नहीं गिरेगा। तो ये देखिए पेस्ट हमारी तैयार हो ली है गार्लिक की, और सारा सामान हमने तैयार कर लिया है। अब मैंने जहाँ पे आलूओं को बॉयल कर लिया था, देखिए एक दो सीटी लगवा ली थी आलू को, थोड़ा सा एक कटोरी पानी लगा करके, पानी ज़्यादा नहीं डाला था गाइस। देखिए सारे आलू भी मैं छिलके रख दूंगी पहले ही, जिससे कि वीडियो <laughs> लंबी ना हो, आपको लगे ना। तो देखिए गाइस, जहाँ मैंने आलूओं को सारे छील लिया, आप ये वाले आलू गाय के छिलका होता है ना, गाय अगर आपके घर के पास पास आती है तो गाय को भी डाल सकते हैं, नहीं तो गिल्ले कूड़े में ही डालिएगा। इस जो हमारे आलू के छिलके होते हैं ना, किसी भी चीज़ के छिलका होता है। तो देखिएगा इस सब बहुत हो गया। तो जहाँ मैंने कद्दूकस कर लेंगे, जिससे कि हमारी पेस्ट जो है ना एकदम स्मूथ बनेगी। देखिए बढ़िया सी हमारी पेस्ट तैयार हो चुकी है आलू की। अब क्या करेंगे, इसके अंदर हम मसाले ऐड करेंगे। क्या क्या ऐड करेंगे तो गाइज़ आजकल के बच्चों का फेवरेट क्या है, सीजनिंग जो पिज़्ज़ा पे डालते हैं ना, और जहाँ बर्गर के अंदर लगा करके बच्चे खाते हैं अक्सर, जब चाउमीन वगैरह पे डालते हैं, तो साथ में डाल दूंगी उन्हीं के बच्चों की फेवरेट चिल्ली फ्लेक्स। ये चिल्ली फ्लेक्स गाइज़ मैंने घर पे तैयार करी थी, जैसे पंजाबी तड़के वाली मिर्ची को लेकर के ना हल्का सा एक चम्मच घी डाल के फ्राई कर लिया था और उसके बाद मिक्सी में बीट कर दिया था। तो गाइज़ जहाँ मैंने अजवाइन और साथ में डाल दिया जीरा हाजमे का, हमारा जो हम पुराने लोग डालते हैं, और साथ में डाल दूंगी मैं जहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर और गरम मसाला, जिससे उनकी भी पसंद का हो जाएगा और हमारी पसंद का भी हो जाएगा। तो क्या जहाँ मैं डाल दूंगी नमक टू टेस्ट। तो जहाँ हम जो हमने पेस्ट बना के रखी थी ना अदरक की, लहसुन की और प्याज, जब गाइस डालेंगे ना हल्का सा हाथों से क्रश कर दीजिएगा, जिससे कि पूरी लेयर्स प्याज की निकल जाएंगी। तो जहाँ मैं डाल दूंगी हरी मिर्ची और साथ में हरा धनिया। देखिए एकदम बढ़िया। अगर गाइस पसंद आ रहा है ना मेरी वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो जहाँ जो हमने ब्रेड क्रम्स डाला था ना गाइस, हम कुछ और ऐड ना भी करके ब्रेड क्रम्स का थोड़ा सा डाल देंगे, जिससे कि इसकी बाइंडिंग अच्छी सी हो जाएगी। तो गाइस मैं आपको बता रही थी, अगर वीडियो पसंद आ रही है ना तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर आप फेसबुक पर हो तो मुझे चैनल, मेरे चैनल को फॉलो कर लीजिएगा। अगर यूट्यूब पर हो तो मेरे को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। देखिए गाइस मैंने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगी, तो दे बने रहेगा कि दूसरे पार्ट्स में कैसे बनाती हूँ और पहले पार्ट से कैसे बनाती हूँ। तो देखिए गाइस हम सारे क्या करेंगे चम्मच की सहायता से, जिससे कि सारी बॉल्स आपकी एक साइज़ की बनेगी। जब आप चम्मच कैसे लेंगे ना, तो ये भी एक टिप है गाइस। देखिए सारे बॉल्स मैंने तैयार कर लिए हैं मीडियम साइज़ के। तो जितना ब्रेड के अंदर आ जाए, बहुत सारा ना करिएगा, फिर वो ब्रेड से बाहर निकलेंगे। तो देखिएगा जहाँ मैंने लिया गेहूं का आटा, हेल्दी टेस्टी बनाएंगे, बच्चों का फेवरेट भी होगा और हमारा भी। हमें जो मम्मियों को होता है ना कि हम बच्चों को हेल्दी हेल्दी खिलाएं, उनको पता भी ना चले, खुशी खुशी वो भी खाएं और हम भी खाएं। तो गाइस देखिए जहाँ मैंने गेहूं के आटे के अंदर थोड़ा सा नमक डाल दिया, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक पतला सा सेलरी जिसे कहते हैं ना घोल तैयार कर लेंगे, पतली सी परत।
देखिए, एकदम बढ़िया से टिप लेकर आती हूँ, बहुत बढ़िया बढ़िया। तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा गाइस। देखिए, एकदम पतला सा घोल तैयार करेंगे, ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, गाढ़ा थिकनेस नहीं बनाएंगे। तो गाइस जहाँ मैं ले लूँगी पानी, एक प्लेट में रख लेंगे और ब्रेड हमने पहले ही तैयार करके रख ली थी। देखिए अब पानी में सिर्फ एक तरफ से ही भिगोएंगे, हल्की सी गाइस, ज़्यादा नहीं भिगोएंगे, नहीं तो पतले बीच में पानी आपका घुल जाएगा ब्रेड के अंदर ही। तो गाइस देखिए अब हम क्या करेंगे, सेंटर में रखेंगे, एक कॉर्नर पकड़ेंगे, दूसरा कॉर्नर ला देंगे। अब मैं दूसरी तरफ से भी चकोर सा हम बना देंगे, अब हाथों से प्रेस कर देंगे। तो गाइस जो वो पंजाब में बनाते थे है ना, तो वहाँ पे बाउल बनाते हैं गोल गोल वाली, और जो हरियाणा में हम खाते हैं ब्रेड रोल बनाते हैं। तो बहुत जगह ब्रेड रोल भी बनाते हैं, ब्रेड बाउल भी बनाते हैं। तो मैं अभी पहले आपको ब्रेड से ही दो तरीके से बता देती हूँ। बाउल बनाते हैं कैसे, बाउल तो सबको अक्सर आती है, तो ब्रेड रोल भी अगर बच्चों को आते हैं, लेकिन न्यू जनरेशन है तो उनको अक्सर कई बार पता नहीं चलता क्या मसाले डालें क्या नहीं डालें। तो मेरे पास अक्सर कमेंट आ रहे थे कि आप हमें ब्रेड रोल भी ज़रूर बताइएगा बनाने के लिए। तो मैं कहा एक तरीके से क्यों बताऊं, मैं तीन से चार तरीके क्यों ना शेयर करूँ, जो मेरे लिए वो सब ही आपके साथ शेयर करूँ। तो गाइस देखिए अभी हम अच्छे से इनको हल्का सा प्रेस करेंगे, जैसे बढ़िया सी देखिए बॉल बना देंगे। आप बॉल बनाइए, ब्रेड रोल बनाइए, एकदम यम्मी। अगर ब्रेड थोड़ी सी हाथ से क्रैक भी हो जाए ना तो गाइस घबराइएगा नहीं, थोड़ा सा बॉल हल्का सा प्रेस करेंगे जो आपस में जुड़ जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता हल्का। तो गाइस देखिए सारे हमारे ब्रेड रोल तैयार हो चुके हैं। कुछ मैंने गोल तैयार कर लूँगी, कुछ मैं राउंड राउंड वाले, कुछ हम बाउल्स जो बनाते थे ना टिक्किया टाइप गाइस वैसे भी बना लेंगे। जैसे भी आपको पसंद है ना शेप आपके घर में, जैसे हम पुराने टाइम में खाते थे गोल गोल ब्रेड, ब्रेड के बाउल्स जिसे कहते थे, ब्रेड बाउल भी कह देते हैं, ब्रेड रोल भी कह देते हैं। तो गाइस जहाँ मैं गेहूं के आटे का हमने घोल तैयार करके रखा था ना, आप जहाँ पे अरारोट भी ले सकते हैं, मैदा भी ले सकते हैं, या फिर कॉर्नफ्लावर भी ले सकते हैं, लेकिन गेहूं का आटा हर घर में आराम से ईजिली मिल जाता है गाइस। तो देखिए बिल्कुल भी हम ज़्यादा नहीं डिप करेंगे उसके अंदर। देखिए मैं अभी आपको दोबारा बता, हल्का सा ही हम अंदर डिप करेंगे और निकाल लेंगे इमीडिएटली। और हम ब्रेड क्रम्ब जो हमने ब्रेड साइडों बची थी ना उससे बनाया था, उसी के अंदर हम देखिए डिप कर लेंगे। एकदम मैं अभी आपको दोबारा से पास से दिखा देती हूँ, जैसे कि आपको प्रॉपर समझ आ जाए। देखिए मैं ब्रेड के अंदर सीधा डाला, आप ब्रेड के ऊपर ही रख दीजिए। देखिए एकदम क्रिस्पी कुरकुरे करारे से आपके ब्रेड रोल बनेंगे। एक बार बना करके देखिएगा मेरे तरीके से गाइस, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। जब बनाएंगे तो मुझे कमेंट करके बताइएगा आपके कैसे बने। तो गाइस देखिए इसको मैं आधे घंटे के लिए फ्रिज में स्टोर कर देंगे, रख देंगे जानी, जिससे कि ये एकदम ठहर जाएंगे। और जब हम बनाएंगे ना, फ्राई करेंगे, एकदम क्रिस्पी कुरकुरे बनेंगे। देखिए जहाँ मैंने कुकिंग ऑयल जो भी आपके घर में यूज़ होता है ना उसको गर्म कर लीजिए। मीडियम आंच पे रखेंगे गाइस, ना स्लो रखेंगे ना ही बड़ा हाई रखेंगे। हाई करेंगे तो एकदम से ज़्यादा पक जाएंगे, अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अगर स्लो रखेंगे तो इसके अंदर घी भर जाएगा। तो मीडियम आंच पे ही पकाइए। देखिए एकदम फटाफट तैयार हो जाते हैं हमारे बॉल्स। तीन से चार मिनट लगेंगे हल्के से आपको रोस्ट करने के लिए।
तो फ्राई करने के लिए सॉरी गाइस रोस्ट कह रही हूँ। तो गाइस जहाँ देखिए दूसरे जो बाउल बनाए थे हम उसको भी बनाएंगे। दूसरे तरीके से मैं कैसे बनाऊंगी तो बने रहिएगा गाइस मेरे साथ, बड़े ही अच्छे अच्छे टिप्स लेके आती हूँ। देखिए ब्रेड बाउल एकदम बढ़िया से तैयार हो चुके हैं, बॉल भी तैयार हो गए और ब्रेड के रोल भी तैयार हो चुके हैं। आपको जो पसंद है वही शेप बनाइएगा। तो एकदम क्रिस्पी कुरकुरे, देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है ना, खड़खड़ कर रहे हैं ना एकदम। ये नहीं कि गेहूं का आटा लगाया तो उससे आपके क्रिस्पी नहीं बनेंगे गाइस, एकदम कुरकुरे बनेंगे, अंदर से सॉफ्ट नरम, बाहर से कुरकुरे। तो गाइस देखिए अब मैंने जहाँ पे ले लिया है ब्रेड, जो नॉर्मल ब्रेड है, अगर आप ब्रेड के रोल नहीं बनाना चाहते हैं तो आप सोचते हो कोई झंझट ना कौन करेगा, तो जहाँ पे हम ब्रेड को लेंगे, जितने पीसेस आपने ब्रेड बनाने हैं ना, आठ बॉल बनाने, दस बॉल बनाने, उतने बॉल ले, ले ब्रेड के पीसेस लीजिएगा। साइडें भी आपको निकालने की इसके अंदर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सारा मैं ब्रेड क्रम्स बना दूँगी इसके अंदर। आप ब्रेड छोटी छोटी करके भी डाल सकते हैं, लेकिन फिर उसके अंदर क्या होता है, अगर आप मिक्सी में करते हैं तो बढ़िया सी पाउडर तैयार हो जाता है और अच्छी सी गूंद भी जाता है। जैसे आटा हम गेहूं का आटा गूंदते हैं ना गाइस, सेम वैसे ही इस आटे को गूंद लेंगे। देखिए ब्रेड डाल करके एकदम इजी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी। तो बच्चों के आजकल गाइस क्या फेवरेट है, स्माइली, वो Potato वाली स्माइली मिलती है ना गाइस रेडीमेड, बच्चे अक्सर उसको बहुत ही गर्मियों की छुट्टियां पड़ी हैं स्माइली के, कभी हम कौन से रोल्स के पैकेट लेकर आते हैं। जब आप एक बार मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो बाजार की लाना भूल जाएंगे। देखिए गाइस अब हम बनाएंगे बच्चों का फेवरेट भी और अपना भी फेवरेट। तो कैसे बनाएंगे, तो गाइस जहाँ मैंने देखिए आटे को पूरा हाथों में लगाया कुकिंग ऑयल, और आटे को जो हमने ये बनाया है ना मिक्सचर हमने आलू का और ब्रेड का, इसको फैला देंगे प्लेट में। और कोई भी आपके घर में ढक्कन, कोई प्लेट, छोटी कटोरी वगैरह है स्माइली से साइज़ की, वो ले लीजिएगा। किसी डिब्बी का ढक्कन भी ले सकते हैं। देखिए सारी हम गोल गोल हल्का सा हाथों से प्रेस कर देंगे और सारे को ऊपर उठा के रख लेंगे। देखिए इसको हम बाउल बना लीजिए, जो हमारे को फेवरेट है, जहाँ आपके मदर इन लॉ के फेवरेट है, वो वाले बाउल बनाइएगा। अब जो मैंने बच्चों के स्माइली बनाएंगे, कैसे बनाएंगे तो देखिए पहले हम सारी शेप को राउंड राउंड दे देंगे, जिससे कि हल्का सा जैसे होता है ना, अब चम्मच की जो बैक साइड होती है ना गाइस, उसको लेंगे, उससे क्या बनाएंगे, हल्की सी आइज़ बनाएंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे। अब बना देंगे स्माइली का फेस। देखिए हल्का सा नीचे को प्रेस कीजिएगा, एकदम बढ़िया सी स्माइली आपकी तैयार हो जाएगी। आप चाहे आप प्याज बिना प्याज के भी बना सकते हैं, जैसे आप चाहते हैं ना बीच में एकदम क्लियर वैसा ही हो, तो आप जो जो प्याज, हरी मिर्ची, हरा धनिया ना डालिएगा, सिंपल स्माइलीज भी बना दीजिए। आलू के साथ कैसे बनाते हैं तो गाइस इसी तरीके से बनाते हैं। और जहाँ बाकी अगर आप स्माइली नहीं बनाना चाहते तो ब्रेड रोल बनाना चाहते हैं, जैसे सिंपल से, ना कोई झंझट हो, ना ब्रेड टूटने का डर है, ना कुछ है, एकदम क्रिस्पी कुरकुरे बनेंगे गाइस। तो चाहे तो आपको इसको भी आप गेहूं के आटे में से डिप कर सकते हैं, ऊपर से आप ब्रेड क्रम्स लगा सकते हैं। तो चाहे तो आप इसको एज इट इज़ भी देखिए एकदम बढ़िया सी शेप्स तैयार हो चुकी हैं। आप इसको एज इट इज़ भी फ्राई कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं आपको ब्रेड क्रम्स लगाना है, ना ही आपको डिप करने की ज़रूरत है। देखिए मैं आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ एक बार, तो बने रहिए। कैसे लगे आपको ब्रेड क्रम्स वाले और बिना ब्रेड क्रम्स के लगाए हुए।
हमारे ब्रेड रोल। देखिए गाइस, खाइए खिलाइए Aapki kitchen Neeru Walia को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। देखिए बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आती हूँ। देखिए एकदम इसको भी हम मीडियम आंच पे ही करेंगे गाइस। देखिए जिससे कि अंदर तक रोस्ट होए, सिम मध्यम गैस पे भी मत कीजिएगा और ना ही हाई पे कीजिएगा। देखिए अब हम स्माइली भी डाल देंगे इसके अंदर, फटाफट फ्राई हो जाते हैं पाँच से दस मिनट में गाइस। गर्मियों में है, चाहे संडे स्पेशल बनाइए, चाहे बच्चों की छुट्टियां पड़ी हुई हैं, मेहमान आए हैं, तो फटाफट आलू के बनाइए, स्माइलीज बनाइए, चाहे ब्रेड रोल बनाइए, चाहे फिर बिना ब्रेड के बनाइए। देखिए एकदम यम्मी टेस्टी हमारे स्नैक्स तैयार हो चुके हैं। बच्चों के फेवरेट, हमारे फेवरेट। चाहे सॉस के साथ खाइए, चाहे चटनी के साथ खाइए। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक का बटन नीचे गाइस ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा और मेरे आने वाली वीडियोस जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। देखिए एकदम क्रिस्पी और कुरकुरा है ना, यम्मी टेस्टी। तो गाइस आप इसको एक दिन रात को पहले बना करके सारा मिक्सचर बनाकर बाउल बना के रख सकते हैं फ्रिज में, और सुबह आप आराम से नाश्ते में पाँच मिनट में आपका नाश्ता तैयार हो जाएगा बिना कोई मेहनत के। बस रात को बना करके रख लीजिए या ठंडे ठंडे मौसम में बना के रखिए। फ्राई करने के टाइम पाँच मिनट लगेंगे फ्राई करने में। खाइए खिलाइए, Aapki kitchen को लाइक।